इस Video में हम class 10th Maths की exercise 2.3 के क्वेश्चन नंबर 2 को Solve करेंगे। आपका क्वेश्चन नंबर 2 है, पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग करके जांच कीजिए कि क्या प्रथम बहुपद द्वितीय बहुपद का एक गुणनखंड है। तो इसके अंदर आपको तीन बहुपद दिए गए हैं, यानी तीन क्वेश्चंस दिए गए हैं और ये कहा गया है कि आपको पहले बहुपद से दूसरे बहुपद को भाग देना है और ये जांच करना है कि जो पहला बहुपद है ये इस पूरे बहुपद का एक गुणनखंड है या नहीं। समझ में आ गया? तो देखिए, आपको एक छोटी सी बात यहाँ पर याद रखनी है कि ये बहुपद इस बहुपद का गुणनखंड तभी होगा जब हम इससे इसको भाग दें और शेषफल जीरो मिले। अगर शेषफल जीरो मिलता है तो हम कह देंगे कि ये इसका गुणनखंड है। अगर शेषफल जीरो नहीं मिलता है तो हम कह देंगे कि इसका गुणनखंड नहीं है। ठीक है, तो देखिए चलिए इसको चेक करते हैं कि ये इसका गुणनखंड है या नहीं। तो यहाँ पर हम भाग देंगे। भाग देना हम पिछले क्वेश्चन में बहुत ही अच्छे से सीख चुके हैं। तो अगर आपने इसका क्वेश्चन नंबर वन नहीं देखा है तो आपको उस Video की लिंक इस Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए यहाँ पर टी स्क्वायर माइनस थ्री से डिवाइड करना है टू टी की power four plus three t cube minus two t square minus nine t और माइनस ट्वेल्व, इस पूरे को इससे डिवाइड करना है। तो देखिए क्या करते हैं हम डिवाइड करने के लिए, यहाँ पर हमें दिया गया है टी स्क्वायर और यहाँ पर है टू टी की पावर फोर। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, इसको बिल्कुल इसके जैसा यानी टू टी की पावर फोर बनाना है। तो देखिए यहाँ पर टी स्क्वायर है, तो अगर हम यहाँ टी की पावर फोर बनाना चाहते हैं इसमें, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, टी स्क्वायर का गुणा करना पड़ेगा और साथ में यहाँ पर दो भी है तो हमें यहाँ पर दो का भी गुणा करना होगा। तो देखिए यहाँ पर करते हैं टी स्क्वायर माइनस थ्री का मल्टीप्लाई हमें करना पड़ेगा दो टी स्क्वायर से। ऐसा करने से क्या होगा, दो एकम दो और टी स्क्वायर का गुणा टी स्क्वायर से होगा तो टी की पावर फोर माइनस टू थ्री जा सिक्स और ये टी का यहाँ पर टी स्क्वायर आ गया। तो देखिए टू टी की पावर फोर ये बन गया टू टी की पावर फोर। तो हमने किसका गुणा करा है यहाँ पर, टू टी स्क्वायर का, तो उसे हम यहाँ लिख देते हैं और इसको यहाँ पर लिखेंगे। अब जब आप लिखेंगे तो आपको ये याद रखना है कि पावर के नीचे पावर आएगी, मतलब t की पावर फोर के नीचे आएगा t की पावर फोर वाला टर्म और टी स्क्वायर है यहाँ पर तो टी स्क्वायर के नीचे आएगा माइनस का सिक्स टी स्क्वायर, ठीक है, ये बात भी हमसे बनती है। अब यहाँ पर माइनस करना है तो नीचे वाली संख्याओं के चिन्ह बदल जाते हैं। ये संख्या प्लस की है तो ये माइनस की, और ये माइनस की है तो ये हो गई प्लस की, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ये तो कैंसिल हो गया, यहाँ बचा क्या, ये थ्री टी की पावर थ्री, और यहाँ पर टू टी स्क्वायर माइनस का है और सिक्स टी स्क्वायर प्लस का है। अब ये साइन जो होगा ये नीचे वाला माना जाएगा तो ये प्लस का हो गया। तो यहाँ पर देखिए प्लस माइनस अपोजिट साइन है, विपरीत चिन्हों की संख्याएं घटती हैं, तो छह में से दो गया तो चार टी स्क्वायर, चिन्ह आता है बड़ी संख्या का तो सिक्स यहाँ पर बड़ा है इसलिए इसका साइन आएगा प्लस का। और यहाँ पर अभी नाइन टी और ये ट्वेल्व बचा हुआ है तो इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे नाइन टी और माइनस का ट्वेल्व। अब फिर से हमें वही काम करना है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि थ्री टी क्यू है तो इसको टी स्क्वायर को हमें ये बनाना है थ्री टी क्यू। तो देखिए यहाँ पर टी स्क्वायर है तो एक टी का अगर मल्टीप्लाई कर दें हम तो यहाँ टी क्यूब बन जाएगा, और थ्री का मल्टीप्लाई कर दें तो थ्री टी क्यूब बन जाएगा। मतलब हमें यहाँ पर अब थ्री टी से मल्टीप्लाई करना होगा। तो देखिए थ्री टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री वन जा तो थ्री हो गया, और टी क्यूब और ये टी स्क्वायर तो इसकी पावर यहाँ पर वन है। आप पढ़ चुके हैं कि अगर आधार समान हो तो घातें गुणा में जुड़ जाती हैं, तो यहाँ पर क्या हो गया, टी की घात तीन हो जाएगा, माइनस थ्री टी का मल्टीप्लाई करना है थ्री से तो थ्री थ्री जा नाइन हो गया और टी आ गया, तो ये आ गया। तो यहाँ पर अब देखिए टी की पावर थ्री है तो टी की पावर थ्री के नीचे लिखेंगे यहाँ पर थ्री टी की पावर थ्री और माइनस का नाइन टी, इसको नाइन टी टी वाले टर्म के नीचे लिखेंगे। किससे गुणा किया हमने, थ्री टी से, तो यहाँ पर हमने प्लस का थ्री टी लिख दिया। अब देखिए साइन बदलेंगे तो ये माइनस और ये प्लस का आएगा, यहाँ पर ये प्लस का और ये माइनस का कैंसिल हो जाएगा, ये प्लस का फोर टी स्क्वायर यहाँ पर लिख दिया। अब ये माइनस का नाइन टी और ये प्लस का नाइन टी ये भी कैंसिल हो गए, यहाँ पे बचा है माइनस का ट्वेल्व तो ये यहाँ पर लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर टी स्क्वायर है और यहाँ पर फोर टी स्क्वायर है, मतलब अगर हम फोर का मल्टीप्लाई यहाँ पर कर दें तो हमारा आंसर फोर टी स्क्वायर में आ जाएगा। तो इसीलिए अब हम यहाँ पर फोर का मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फोर का करते हैं, फोर वन जा four t square minus four three जा ट्वेल्व। तो ये जो मान आया इसको यहाँ पर लिखेंगे, तो ये क्या आया है, four t square और माइनस का ट्वेल्व, और यहाँ पर मल्टीप्लाई किया है प्लस फोर, तो ये यहाँ पर लिख देंगे। अब देखिए साइन बदलेंगे तो ये प्लस माइनस में बदल गया, माइनस वाला प्लस में, तो ये फोर टी स्क्वायर से ये कैंसिल और ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल, तो यहाँ पर आपका शेषफल क्या आ गया, जीरो। तो हमारा शेषफल जीरो आ गया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो टी स्क्वायर माइनस थ्री है ये इस पूरे बहुपद का एक गुणनखंड है। तो यहाँ पर हम इस बात को लिखेंगे, चूंकि शेषफल बराबर जीरो इसलिए t square minus three two t की power four plus three t cube minus two t square minus nine t minus twelve का एक गुणनखंड है। इस तरह से हम लास्ट में ये बात भी लिख देंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए शेषफल जीरो नहीं आता तो फिर हम ये लिख देते कि ये इसका गुणनखंड नहीं है। तो अगर शेषफल जीरो आएगा तो ये इसका गुणनखंड होगा। तो ये क्वेश्चन नंबर वन हुआ। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें ये बहुपद दिया गया है और दूसरा बहुपद ये है। इसमें हमें इस बहुपद से भाग देना है इस पूरे बहुपद को। तो यहाँ पर देखिए थ्री एक्स की power four plus five x cube minus seven x square plus two x plus two. हमें इस बहुपद का चेक करना है कि ये गुणनखंड है या नहीं। तो हम फिर से चेक करेंगे कि अगर शेषफल जीरो आ गया तो ये इसका गुणनखंड होगा और अगर शेषफल जीरो नहीं आया तो ये इसका गुणनखंड नहीं होगा। तो देखिए फिर से भाग देंगे। यहाँ पर हमें क्या करना है, एक्स स्क्वायर को थ्री एक्स की पावर फोर बनाना है। तो एक्स स्क्वायर में हम कितने का मल्टीप्लाई कर दें कि ये थ्री एक्स की पावर फोर बन जाए। तो देखिए एक्स स्क्वायर है तो इसमें एक तो हमें थ्री चाहिए और एक्स स्क्वायर है मतलब हमें दो एक्स चाहिए, तो एक्स की पावर टू, मतलब हमको x square plus three x plus one, मतलब इसमें किसका गुणा करना होगा, एक तो थ्री चाहिए और दूसरा एक्स स्क्वायर चाहिए, ताकि यहाँ पर थ्री एक्स की पावर फोर बन जाए। अब देखते हैं गुणा करते हैं, थ्री वन जा थ्री, एक्स की पावर टू और एक्स की पावर टू, तो यहाँ पर क्या हो गया, घातें जुड़ जाएंगी, एक्स की पावर फोर प्लस थ्री थ्री जा नाइन हो गया और एक्स स्क्वायर और इसकी पावर वन, तो टू और वन थ्री हो गया, तो एक्स की पावर थ्री आ गया, प्लस थ्री वन जा थ्री एक्स स्क्वायर, ये आया। अब इसको हम यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर हमने लिखा है थ्री एक्स स्क्वायर क्योंकि थ्री एक्स स्क्वायर से किया है गुणा। अब जो आया उसको लिख लेते हैं। यहाँ पर आया है थ्री एक्स की पावर फोर, फिर नाइन एक्स क्यूब प्लस का और फिर आया है प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे, नीचे की संख्याओं के चिन्ह बदलेंगे, तो ये प्लस की है तो माइनस, प्लस की है तो माइनस, प्लस की है तो माइनस। अब यहाँ पर ये प्लस ये माइनस कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये फाइव एक्स क्यूब प्लस का है और नाइन एक्स क्यूब माइनस का है, ठीक है। तो अपोजिट साइन है, विपरीत चिन्हों की संख्याएं घटती हैं, तो नौ में से पांच जाएंगी तो चार एक्स की घात तीन, और चिन्ह आता है भाई बड़ी संख्या का, तो बड़ी संख्या यहाँ पर नाइन है इसलिए आएगा माइनस का साइन। अब यहाँ पर ये माइनस का सेवन एक्स स्क्वायर और ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, तो समान चिन्हों की संख्याएं हैं तो क्या होती हैं, जुड़ती हैं। तो सात और तीन कितना हुआ, दस एक्स स्क्वायर। अब चिन्ह किसका आएगा, तो यहाँ पर तो दोनों के ही समान है, तो समान चिन्हों में क्या होता है, दोनों के ही साइन एक जैसे हैं, इसलिए दी गई संख्याओं का चिन्ह आता है, तो माइनस का आएगा। अब यहाँ पे जो बचा है उसको लिख लेते हैं। यहाँ से प्लस का टू एक्स और प्लस का टू, ये हमारे पास बचा हुआ था। अब फिर से हमें यहाँ पर क्या चाहिए, माइनस का फोर एक्स क्यूब चाहिए, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, मतलब हमें इसमें एक एक्स का मल्टीप्लाई करना होगा और साथ में माइनस का फोर एक्स है तो माइनस का फोर और हमें मल्टीप्लाई करना होगा, तब जाके ये माइनस का फोर एक्स क्यूब हमें यहाँ पर मिल पाएगा, है ना। तो देखिए माइनस फोर एक्स स्क्वायर ये है और एक्स ये है, तो एक्स की पावर थ्री हो गया। फिर माइनस और प्लस का गुणा करेंगे तो आएगा माइनस फोर थ्री जा ट्वेल्व, एक्स का मल्टी एक्स से किया तो आया एक्स स्क्वायर, फिर प्लस और माइनस का गुणा हुआ तो माइनस चार का गुणा एक से किया तो चार और एक्स का एक्स। ये मान अब हम यहां रखेंगे तो क्या आया है, माइनस का फोर एक्स क्यूब, ये एक्स क्यूब के नीचे लिखेंगे, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस का है तो ये यहाँ पर एक्स स्क्वायर के नीचे और एक्स वाला इसके नीचे आएगा। यहाँ पर हमने किसका गुणा किया है, माइनस फोर एक्स का, तो यहाँ पर लिख देंगे। अब साइन बदलेंगे तो माइनस वाला प्लस का चेंज हो जाएगा, ये सबके साइन बदल गए। अब ये माइनस और ये प्लस कैंसिल हो जाएंगे, ये माइनस का दस एक्स स्क्वायर है और ये प्लस का बारह एक्स स्क्वायर है, विपरीत चिन्हों की संख्याएं घटेंगी तो बारह में से दस गए तो दो एक्स स्क्वायर, और चिन्ह आता है बड़ी संख्या का तो बारह बड़ा है इसलिए यहाँ पर चिन्ह आएगा प्लस का, और प्लस हम लिखते नहीं है तो ये आ गया। अब ये प्लस का टू एक्स और प्लस का फोर एक्स, तो समान चिन्हों की संख्याएं जुड़ती हैं तो चार और दो छह एक्स, और चिन्ह दोनों का ही एक जैसा है इसलिए आ जाएगा प्लस का, और ये वाला प्लस का टू अभी बचा हुआ था तो ये यहाँ पर लिख दिया। अब फिर से एक बार देखते हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो हमें यहाँ पर चाहिए टू एक्स स्क्वायर, मतलब हमें टू का मल्टीप्लाई और करना होगा। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, टू का मल्टीप्लाई कर देंगे।
तो देखिए टू का एक्स स्क्वायर से किया तो two x square plus two का मल्टी थ्री से किया तो टू थ्री जा सिक्स एक्स हो गया, प्लस टू वन जा टू हो गया। तो ये आया हमारा मान। इसको यहाँ पर लिख देते हैं टू एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स और प्लस का टू, किससे गुणा किया है, प्लस के टू से गुणा किया है, ठीक है। अब साइन बदल देंगे, ये सभी प्लस वाले माइनस के हो गए। ये देखिए ये कैंसिल, ये भी कैंसिल और ये भी कैंसिल, तो यहाँ पर शेषफल आ गया जीरो, मतलब ये इस बहुपद का गुणनखंड है। तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, चूंकि शेषफल बराबर जीरो है इसलिए x square plus three x plus one, three x की power four plus five x cube minus seven x square plus two x plus two का एक गुणनखंड है। तो इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हुआ। अब हम करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पर हमें ये बताना है कि ये वाला बहुपद इस बहुपद का गुणनखंड है या नहीं। तो इसके लिए हम भाग देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने इस वाले बहुपद को लिख लिया और ये वाला बहुपद यहाँ लिखा जाएगा। लेकिन आप देखिए यहाँ पर x की पावर फाइव दिया है और फिर उसके बाद आना क्या चाहिए, x की पावर फोर आना चाहिए। लेकिन यहाँ पर x की पावर फोर नहीं है, x की पावर थ्री है, फिर टू वन और यहाँ पर अचर पद आया। तो जब जो पद हमारे पास नहीं है उसको हम जीरो इंटू करके लिख लेते हैं। उससे क्या होता है, थोड़ा सा हमारा जो सॉल्यूशन है वो आसान हो जाता है, ठीक है। तो इसको हम उसी तरीके से लिख लेते हैं, x की पावर फाइव, अब फोर वाला है नहीं तो इसको हम जीरो इंटू एक्स की पावर फोर लिख लेंगे, ठीक है। अब बाकी जो बचा उसको ऐसे ही लिख दो, minus four x cube plus का एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स और ये प्लस का वन। अब वैसे ही हमें फिर से सवाल करना है, यहाँ पर x की पावर फाइव है और यहाँ पर x की पावर थ्री है, तो हमें कितने x चाहिए, दो x और चाहिए, तीन दो पांच, तो मतलब हमें यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणा करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख लेते हैं और फिर इसका अलग से रफ में यहाँ पर कर लेंगे। तो एक्स स्क्वायर का गुणा करेंगे तो आधार समान है, गुणा में घातें जुड़ेंगी, तो तीन और दो पांच हो गया, माइनस तीन एकम तीन, यहाँ पर x की घात दो है और यहाँ पर x है तो ये x की घात तीन हो गया, प्लस तीन एक यहाँ पर x है, प्लस, अब यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर वन है, तो एक्स स्क्वायर का वन से मल्टी किया तो एक्स स्क्वायर आ गया। अब इस पद को यहाँ पर लिखेंगे, जब आप लिखिएगा तो यहाँ पर घात के नीचे उसी घात वाला टर्म को आपको लिखना है। तो यहाँ पर x की घात पांच है और फिर है माइनस थ्री एक्स क्यूब, तो ये आएगा एक्स क्यूब वाले पद के नीचे, और फिर है प्लस का एक्स स्क्वायर, तो उसको यहाँ पर लिखेंगे। गुणा किया है हमने एक्स स्क्वायर से तो उसको हमने यहाँ पर लिख दिया। अब नीचे वाली संख्याओं के चिन्ह बदलेंगे तो प्लस का माइनस और माइनस का प्लस, तो x की पावर फाइव तो हो गया कैंसिल। अब देखिए ये x की पावर फोर वाला जो टर्म है ये तो हमें मिला नहीं है और ये वैसे भी था भी नहीं, तो हमने यहाँ पर अपने मन से इसे लिखा था, ये हमें मिला नहीं इसलिए अब हम इसको छोड़ देंगे। आगे देखते हैं माइनस का फोर एक्स क्यूब और ये प्लस का थ्री एक्स क्यूब, तो विपरीत चिन्हों की संख्याएं घटेंगी, तो चार में से तीन चला गया एक एक्स क्यूब और बड़ी संख्या का चिन्ह आएगा, तो यहाँ चार एक्स क्यूब बड़ा है तो माइनस का आ गया। फिर यहाँ पर ये प्लस और ये माइनस कैंसिल हो जाएंगे, ये वाला पद अभी बचा हुआ है तो इसको यहाँ पर लिख लेंगे। अब फिर से वैसे ही देखते हैं, यहाँ पर एक्स क्यूब है और यहाँ पर माइनस एक्स क्यूब है, मतलब हम केवल माइनस वन का मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा काम बन जाएगा। तो अब हम यहाँ पर माइनस वन का मल्टीप्लाई करके चेक करेंगे। माइनस वन, तो यहाँ पर आया माइनस का एक्स क्यूब, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होगा तो प्लस, वन का मल्टी थ्री से किया तो थ्री वन जा थ्री और एक्स, प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस, वन का मल्टी वन से किया तो वन। ये जो आया इसको यहां पर लिख लेंगे, माइनस का एक्स क्यूब प्लस का थ्री एक्स और माइनस का वन। क्या किया है हमने मल्टीप्लाई, माइनस का वन, तो यहां पर लिख दिया। साइन बदलेंगे तो ये अपोजिट हो जाएंगे, ये कैंसिल, ये भी कैंसिल। अब देखिए यहाँ पर वन भी प्लस का और वन भी प्लस का, तो ये जुड़ जाएंगे तो एक और एक दो, तो यहाँ पर शेषफल हमें जीरो मिला क्या? नहीं मिला, मतलब ये इस बहुपद का गुणनखंड नहीं है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे चूंकि शेषफल जीरो प्राप्त नहीं हुआ है इसलिए x cube minus three x plus one x की power five minus four x cube plus x square plus three x plus one का गुणनखंड नहीं है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हुआ। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने यहाँ पर क्या किया था, हमने यहाँ पर भाग देकर ये चेक किया कि अगर हमें शेषफल जीरो मिल रहा है, मतलब ये वाली संख्या, ये वाला जो बहुपद है ये इस बहुपद का गुणनखंड होगा, और अगर शेषफल जीरो नहीं मिलता है इसका मतलब ये बहुपद इसका गुणनखंड नहीं होगा। बस यही था इस क्वेश्चन में। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर ये क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ये वीडियो उनकी भी हेल्प कर सके। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि इसी तरह से आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.